किसान भाइयों, क्या आपको पता है कि भारत में सबसे ज़्यादा महँगी बिकने वाली गेहूँ की कौन सी प्रजाति है और इसकी इतनी डिमांड होने के कारण भी किसान भाई इसको क्यों नहीं बुआई करते हैं, जानेंगे आज की इस वीडियो में। पहले तो इसको सरबती गेहूँ नाम से जाना जाता है, जिसको आप जो है सी तीन सौ छः नाम से भी जानते हैं। अब इस गेहूँ की वैरायटी को प्रीमियम श्रेणी में डाला गया है, इसको गोल्ड गेहूँ भी कुछ किसान भाई कहते हैं, यानी गोल्ड गेहूँ के नाम से भी, और काफ़ी ज़्यादा डिमांड रहती है। फैक्ट्रियाँ आदि जो ब्रेड पाव और मैदा, रवा ये सब चीज़ें बनाती हैं, तो ये भी इसको काफ़ी ज़्यादा खरीदती हैं और क्योंकि इनसे ये काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट कंपनियाँ तैयार करती हैं। अब इतना ज़्यादा सब कुछ होने के बावजूद भी इसकी विदेश में भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड रहती है। इसी के कारण जो है इस वैरायटी का मूल्य चार हज़ार रुपये से छः हज़ार रुपये प्रति कुंतल बिक जाता है। अब इतना ज़्यादा महँगा बिकने वाला गेहूँ भी किसान भाई इतना ज़्यादा नहीं लगाते हैं, जबकि दूसरी वैरायटियाँ लगाना पसंद करते हैं। तो इसके पीछे के बहुत से कारण हैं। पहले दोस्तों इसकी कुछ खास चीज़ें हम बता देते हैं, फिर जो ना लगाने का कारण है उसको भी हम बताएंगे। एक चीज़ दोस्तों यहाँ पर बता दें कि सुनहरे गोल्डन रंग का गेहूँ होता है, खाने में काफ़ी स्वादिष्ट होता है, लेकिन खा ये सब चीज़ें होने के बावजूद इसको ऑर्गेनिक तरीके से अगर आप उगाते हैं तभी आपको इतना अच्छा रेट मिल पाएगा। और हर जगह हर किसान ऑर्गेनिक तरीके से इन वैरायटियों को नहीं उगा पाता है, यानी गेहूं की वैरायटियों को नहीं उगा पाता है, इसीलिए वो इसको लगाना इतना ज़्यादा प्रेफर नहीं करते हैं। क्योंकि अगर इसको आप देसी तरीके से नहीं उगाते हैं, रासायनिक तरीके से उगाते हैं, तो सामान्य जैसे गेहूँ का रेट है वैसे ही आपको इसका भी मिलेगा, थोड़ा बहुत बढ़ा करके मिल सकता है, बहुत ज़्यादा फिर असर नहीं पड़ेगा। लेकिन इसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा रहती है, इसलिए बहुत से किसान भाई आज इसकी खेती बड़े स्तर पर भी करते हैं और ज़्यादा महंगा गेहूं बेच लेते हैं और अच्छी खासी कमाई कर लेते हैं। तो आप भी इसको लगा करके और ऑर्गेनिक तरीके से अगर तैयार करते हैं तो चार हज़ार रुपये से लगा करके छः हज़ार रुपये तक आप बेच सकते हैं। यानी सामान्य रूप से जहां दूसरे गेहूं की कीमत रहती है उसके आप दुगने रेट में इसको आसानी से बेच सकते हैं। लेकिन अब इसको दूसरा ना लगाने का एक कारण और भी है, क्योंकि इस वैरायटी को ऑर्गेनिक तरीके से तैयार करेंगे तो उत्पादन घट जाता है। तो जहां आप दूसरी जो नई-नई प्रजातियां हैं उसकी एक एकड़ में जो है अट्ठाईस से तीस कुंतल तक पैदावार किसान भाई ले लेते हैं, तो वहीं इसकी एक हेक्टेयर में आप चालीस से पैंतालीस कुंतल के बीच में ही पैदावार ले पाएंगे। तो जहां एक तरफ महंगा तो गेहूं बिक जाता है लेकिन उत्पादन कम हो जाता है। तो कुल मिलाकर के देखा जाए ऑर्गेनिक तरीके और ये सब चीज़ें ज़्यादा मेहनत करने के बावजूद भी आपको मुनाफा उतना बड़ा नहीं हो पाता है। शायद इसी कारण से किसान भाई इस वैरायटी को इतना ज़्यादा लगाना पसंद नहीं करते हैं। लेकिन अगर आप सही सिस्टम से इसकी खेती करते हैं तो निश्चित ही आप अच्छी पैदावार भी ले पाएंगे, लागत भी कम लगेगी और प्रॉफिट भी आप ज़्यादा कमा पाएंगे। बस दोस्तों आज की वीडियो इतनी ही, मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।